हेलो गुड मर्णिंग गाईज यह आज हमारा एक ओर नया व्लोग आज हमारा किर्केट मैच नंबर दार ग्राउंड यह जावली यहाँ पर तांडव इस्टार दूसरी टीम हमारे टीम चोधरा हट किर्केट किलब के साथ पर फिर सुबह की सूरज की किर्णों के साथ हो तो पर वह जो एक इंग ओंग मैठ नंबर दार दो कि नंबरदार स्टेडियम जावली आपको पिछका मुआयना कराते हुए दीरे दीरे के लाड़ी ग्राउंड पर आते हुए कुछ ही देर में मैस सुरू होने वाला है तांडव स्टार एक अच्छी टीम के साथ 14 हट किर्किट किलब के साथ आज मैच के सुन्दर ग्राउंड अच्छा ग्राउंड अच्छा ग्राउंड यार्या हो जाएगा यह देखो आप नंबरदार ग्राउंड में अब जावली अच्छा ग्राउंड यार्या नंबरदार क्रिकेट अकेडमी गाउंड जावली इसका इंट्रेंस सामने स्विमिंग पूल स्विमिंग पूल के साथ बेह संदर ग्राउंड टॉस के लिए टीम जाते हुई दोनों कुप्तान साहब नीरा चोधरी और अपने अंकित भाई टोस चुरू अंकित भाई ने सिक्का उच्छाला और यह एक बार फिर नीरा चोधरी टोस जीतते हुए एक बार फिर और क्या कहना चाहोगे आप लगता टोस जीत रहो तो जीतना तो चलता रहता है जीतने के उपर है चलो बहुत बढ़िया चीट है यह हमारे ग्राउंड मैं ग्राउंड की तैयारी करते हुए बहुत बढ़िया जल्दी मार्किंग कर दो भाई मेर्च के सुरुवात सुरुवात के कुछ पल ओपनिंग दोनों बैट्समेन आते हुए अंकुर उड़ा और जड्डू पहला वार सचिनभाई डालते हुए लाप टार्म मैच की पहली बोल जड्डू सामना करते हुए और ये पहर की तरह बोल निकालते हुए अच्छा ड्राइव जड्डू का और एक बोल दोरन चाचिन भाई दूसरी बोल डालते हुए अच्छा रण निकाला भाई का सचिन भाई की तीसरी बोल सामना करेंगे अंकुर उड्डा पहुती सुन्दर बेह सुन्दर बोल पहुती पहुत्य?!?! पहुती की बोलूए पहुती है मघान फैन दूसरीड थे हो आँजesse की जाचिन भाई जा का सचिन भाई का सचिन भाई गई आच गरई हुए और एक और कम्प्लेट सामना करेंगे जड्डू अब दूसरी बॉल और ये करारा चेरन बेह सुन्दर शोट अंकुर उड्डदवारा और चेरन और की दूसरी बॉल फिल्टर बॉल लाते हुए बहुती लाजवाब शोट और एक और करारा शोट बहुती उम्दा फिल्डिंग सचिन भाई दूसरी बॉल पांच बॉल की आखरी बॉल सामना करेंगे उड्डा उड्डा वर्सिस उड्डा और ये कैच शांदार कैच छोड़ते हुए की पर दुवारा और बहुती अच्छी बॉल थी बल्ले का एज लगते हुए कीपर दुवारा कैच छोड़ी गई दो ओवर कंप्लीट इन भाई का लगातार दूसरा ओवर सामना करेंगे उड्डा सुरी जड्डू और ये देखिए क्या घुमा के मारा है और ग्राउंड के बाहर बोल भाटी जी जाते हुए बोल लेने के लिए कि दूसरी बोल ओवर की ओ हो हुआ है दो बोल हो गई अब तीन बोल अपने दूसरे ओवर की तीसरी बोल डालते हुए अब यह सुन्दर फिल्डिंग चार वोल बेह सुन्दर शॉट और बॉल बॉंडरी की तरफ चार रन अब आई अपनी छटी बॉल डालते हुए सामना करेंगे उड़ा दोना फिल्टर बॉल के पीछे बहुत ही सुन्दर फिल्टिंग और कम्प्लेट परशांद उड़ा अपना दूसरे और की पहली बॉल डालते हुए सामना करेंगे जड़ू और ये बल्ले का हलका असा किनारा लगते हुए उसी के चलते एक रन के साथ इस्ट्राइक चेंज उड़ा सामना करते हुए दूसरी बॉल का परशांद बहुत ही बढ़िया केप रिंग बेह सुद्नर ग्राउंड लेग एंपायर नीरेच चोधरी तीसरी बॉल का सामना करेंगे उड़ा वर्सेज उड़ा चल रहा है मामला और वाइड एंपायर द्वारा वाइड का इसारा यह अपने अगली बॉल डालते हुए उड़ा और अंकुर उड़ा के लिए यह देख उठा के दिया है यह और चारन बॉंडरी की तरफ बहुत ही उंदा शोट अंकुर उड़ा द्वारा परशांद उड़ा की बॉल पर लगा यह चोका मिस फिल्डिंग के चलते हुए एक रण भाई का सोरी लेग भाई का एक रण एक रण के साथ और कि समाप्ति चार ओवर कंप्लेट सिवा आपना पहला ओवर की पहली बोल डालते हुए सामना करेंगे जड्डू और यह देगे क्या करारा शोट मारा है चारन के लिए बॉल बॉंडरी से बाहर बहुत ही उंदा शोट जड्डू दुवारा पहली बोल पर अपनी दूसरी बोल डालते हुए ओवर की शीवा वाइड बॉल एंपायर द्वारा वाइड का इशारा कप्तार अंकित भाई चाहेंगे एक बार अपनी टीम को जीत दिलानी एक और बेहद उंदा शोट जड्डू दुवारा लाजवाब चारन अगली बोल का सामना करेंगे जड्डू वाइड बॉल और यह चारन के लिए बोल को भगाया बोल के पीछे खिलाडी और यह बोल बहुत रोकते हुए अगली बोल और यह देगे बहुत बैस सुंदर शोट चारन बहुत ही बड़ी अला जवाब बैटिंग करते हुए जड्डू शीवा अगली बोल डालते हुए शामना करेंगे जड्डू और यह चैरन चैरन बोलर की बोकला हट लगातार चलती हुए दिशा बदलते हुए अपनी बोलिंग की और यह देगे एक और चैरन बहुत सुंदर चैरन के साथ बहुत बढ़िया और टीम चोदर आठ क्रिकेट क्लब के लिए आतिस अपने पहले और की पहली बोल डालते हुए अंकर उड्डा को अंकर उड्डा सामना करेंगे आतिश का अब एक और बॉंडरी की तरह बोल को चारन बहुत सुंदर शॉट करेंगे अंकर उड्डा करेंगे आतिश के दूसरी बोल सामना करेंगे अंकर उड्डा वाइड बोल का इशारा एम्पायर द्वारा आतिस अपनी अगली बोल डालते हुए सामना करेंगे उड्डा आतिस अपनी अगली बोल डालते हुए सामना करेंगे उड्डा आतिस अपनी अगली बोल डालते हुए सामना करेंगे उड्डू इसको जहर बोल का नाम दिया गया है फिल्डर दुवारा जहर बोल बताई गई है आतिस अपनी पांच वी बोल डालते हुए सामना करेंगे उड्डू और यह चार रन के लिए बोल को बॉंडरी बहार बहुती बढ़िया बैतरी शॉट जड्डू के लिए लगातार तालिया बजती हुई आतिस अपनी और की आखरी बोल डालते हुए सामना करेंगे जड्डू पिछली बोल बढ़िया चोक का मारा था और यह एक और बोल बॉ आस अपने पहले और की पहली बोल सामना करेंगे जड्डू और यह कीपर द्वारा बोल और यह चार रन कीपर द्वारा मिस्फिल्ड बाई के चार रन ग्राउंड के अंदर एक एक्ष्ट्रा घ्लाड़ी बीच में बादा डालते हुए कीपर इस टाइम हैंड्सम बॉय हंक अपनी अगली बोल डालते हुए और यह देखो एक उंदा शॉट और चैरान यह खेत में बॉल पहुचा दी जड्डू ने बहुत ही बढ़िया शॉट जड्डू दुवारा चार बॉल हो चुकी है पाँची बॉल डालेंगे और जड्डू जामना करते हुए यह देखे एक और शॉट चार रण के लिए बहुत बढ़िया जड्डू की फिफ्टी और यहां पर तालियों के साथ और बहुत बढ़िया बाई ला जो आप बैटिंग जड्डू दुवारा अपना अर्षा तक बहुत ही कम बोलों में पूरा करते हुए दर्शकों का सम्म सब्सकिया बढ़िया निस्वहां करते हुए जड्डू अपने बैट से अरग अपने दोके सब्सक्राइक बोलर के आखकरी बोल डालते हुए जड्डू सामना करेंगे और बहुत ही उंदा कैच बहुत ही सुन्दर कैच पकड़ते हुए फिल्डर बेद जड्डू आउट 50 करके अपनी अगले भैट्समैन मनीश पांचाल मनीश पांचाल जड्डू के आउट होने के बाद बैटिंग करने आये हैं पहला विकिट टीम को मिल ही गया तंडव स्टार मनीश पाल सामना करेंगे बोलर का पहली बोल परी स्ट्राइक चेंज और कम्प्लीट बाटी अपना पहला वर लेके आते हुए पहली बोल पर बहुत सुंदर रन निकालते हुए और जिहां दो रन पूरे करते हुए अपने पहली बोल पर बाटी ये अपने दूसरी बोल डालते हुए मनीश पांचाल और ये बेह संदर्शॉट चल पांचाल अदेशॉट कि अरे यार इनकोली ना ना में लेकुल लगा हो गया हो गया हो गया हो गया जले यार जेट करें हो गया रहन बहुत लंबी दिरो है जावाज भाई में अंकूर अच्छ बाइत है को पती हुआ आट हैं बाई अंतर ना में अच्छ भएड़ीया को बाई बाए अच्छ इएक आध में अने बात बाद्या बाए अच्छ़ण और अबेंगा है जूंदर से लिए से सिंगल रण के साथ अजन कर रहा है नाट साइन्स मैं सब्सक्राइब पिदी ने लिए गरे जाश परेटरी चाहे हैं और यह वाया वह कह रहा है तो सेमसंट को इतना बड़ा। कि अधिक निकाल के दूसरी इसमें लगाता है कि अधिक है कि अधिक है कि अधिक है कि अधिक है और कंप्लेट अभी मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया पिछली बोल पर गुटना टेक के बहुत ही सुन्दर चैरल मारे हैं कि अधिक है अधिक है अधिक है कि अधिक के बोल भाई है शाइट बढ़िया एक रन के साथ बाटी अपनी अगली बोल डालेंगे बहुत ही अच्छा सोट एक रन के लिए एक वाइट बोल पांच रन के लिए यह सामने वाले छोड़ते बोलर अंकूर बैश्टमेन और यह वे डोट बोल यह यह जोड़ बोल यह जोड़ बहुत है अच्छा सोट एक रन के लिए बने सबाच जाल पहल होते हुए यह जोड़े और बैश्टमेन ने पिगलाए वाइट बोल और यह जोड़े लगड़े इस अच्छा सोट उनकूर बहुत ही बढ़िया सोट ख्लासिक तो जाड़े तेवाइट अब कर वोड़ों यह जोड़ें पांचाल ने शिक्स लगाया बोलर फिर एक बार पांचाल ने उसे जोड़ें प्लिक के लिए खेल दिया और एक रन से संतुष्ट फिर से अपने रन पर सामना करेंगा अंकूर और अंकूर ने उठाकर खेला है देखना होगा यह और यह अंकूर की पारी समाप्त एक आसान सा केंच दे बेटे बड़ा से बड़ा सोट मानने की चक्कर में के अगले बंद बाद जाते हुए शादाब ग्यारा ओर की समाप्ति के बाद इसकोर पहुचा एक्सवन अत्तिस दो विगेट के नुक्सान पर आउट होने वाले बंद बाद जड्डू और अंकुरुड़ा और एक बार फिर सामना करेंगे नेवल्ले बाद शादाब बोलर अपने रनफ से आते हुए और ये पहली गेंद को उठागर गेनी कोई थी और वाइट के साथ चार रन टीम के खाते में जुड़ेंगे पांच रन टीम को काभी फाइदा हुआ और स्कॉर पहुचा 134 रन अपने रनफ से और साथ आपने सोट उठा खेला और बोल महीं दब गई डोट बोल कोई स्कॉर नहीं स्कॉर अभी भी वही 134 रन दो विकिट के नुक्सान पर कास नए बोलर सामना करेंगे मनीश पांचाल और ये हलका सा पुछ करते हुए डोट बोल स्कॉर अभी भी वही 134 पोलर फिर अपने रन अप पे सामना करने के लिए तयार है मनीश पांचाल और ये शौट खेला है और पास में फिल्डर ने उसको जल्दी से जच किया और फिर बागी का काम करा कीपर ने आकास अपने रन अप को बढ़ाते हुए और सामना करने के लिए तयार है मनीश पांचाल जो पिछले मैच में बैक टू बैक सेंचुरी मारे हो रहे है और ये शौट खेला है उन्होंने स्टेट की तरब एक रन से संतुष्ट स्कोर 135 रन अभी सोगर में पहली बार सामना करेंगे आकास का और आकास ने बोल फेका और ये सादाब ने शौट खेला स्टेट की तरब एक रन लिया दीरे दीरे अपना स्कोर को बढ़ाते हुए आउट होने वाले बले बाद जड़ जो आज काफी अच्छी 50 मार के गए हैं उसके बाद अंकुर उड़ा जो काफी अच्छे सोट खेल रहे थे और बड़ा सोट मारने की चक्कर में अपना विकिट देवेट हैं करेंगे आकास का और ये उठा कर खेला है मिस फिल्ड का देखने को मिला और डबल का कोलता लेकि और शादाब तयार और शॉट खेला है अफसाइट की तरफ सीधा फिल्डर का हाथ में एक रन से संतुष्ट करने के लिए तयार बोलर का शादाब और ये शॉट खेला है अपनी बोल पर फिल्डर बोलर ने तुरंत उसको जज़ करा डॉट बोल कमेंटरी चल रही है और साद आपने शॉट खेला इस्टेट का फिल्डर तुरंत बोल को फेक्टे हुए एक रन बारा ओर की समाप्ति पर स्कोर पहुचा 140 रन दो विगिट के नुक्सान पर सामना करने वाले बल्ले बाज मनीश पांचाल श्लो बोल बोलर ने बड़ी चतराई से बोल फेका और उसे ज़ग काफी जल्दी जज़ करा मनीश पांचाल ने एक रन से संतुच लिए से तयार हैं शादाव एक बार फिर और बड़ी गती से बोल निकली है जोट बोल इस ओवर में दो बोल अब तक के डोट कर चुक हैं एक मनीश पांचाल और दूसरी बोल शादाव आज काफी अच्छा स्टार्ट दिया है हमारे उपनर बल्ले बाजो ने अंकुर हुटा अच्छी व्याच्छी ग्राउंड शोट खेले आज उन्होंने और अच्छे शिक्स दिखाई जड़ उन्हें 50 रन उन्होंने बनाए टीम के लिए एक बार फिर सादाव सामना करेंग बहुत ही अच्छा शोट खेला ग्राउंड इट शोट खेला फिल्णर बॉल की तरफ के बढ़ते हुए और चुरो करा कीपर की तरफ पांच चाल फिर सामना करने लिए तयार बोलर का और उन्हेंने स्लो बॉल फेका काफी अच्छा लंबा हिट मारा स्टेट की तरफ अरे इसे स्पिनर मान के खेल जबी लगेंगे एक आभी फैके और बड़े हिट के लिए जाने जाते हैं आज उन्हें फिर दुमारा करके दिखाया अपना फूतरा चुक्ता स्कोर पहुचा 147 दो विकिट के नुक्सान पर आउट होने वाले बल्ले बाद जड्डू और अंकुर हुड़ा आकास अपना दूसरा वर लेते हुए सामना करने के लिए तयार है शादाब और शोट खेला उन्होंने काफी चतुराई से शोट खेला बोलर की बोल पर और ब कप्तान नीरज ने टोस जीता और पहले बल्ले बाजी करने का फैंसला लिया एक बार फिर सामना करने के लिए तयार है मनीश पांचाल और शोट बॉल फेकी और डॉट बॉल शादाब ने नौनी स्ट्राइक से उनको मना करा काफी अच्छा किरकिट देखने को मिलते हुए और शर्दी के मोसम में गरम गरम चाय हमारे भाई लेगा है इनका बहुत-बहुत धन्यवाद काम न करेंगे मनीश पांचाल बोलर आकास का और शोट खेला है जो अगर अपने नीजी स्कोर 27 रन पर खेले हैं और अपना स्कोर बढ़ाते हुए दीरे-दीरे 28 रन जो डबल रन होना था उन्होंने सिंगल को ही संतुष रखा काफी अच्छा किर्किट देखने को मिला आज सुबा मॉर्निंग से बड़े-बड़े चक्के भी देखने को मिले अंकुरूर्दा और जड़ू से एक बार फिर सामना करेंगे शादाब बोलर का और बड़ा हिट खेला है जिसके लिए जाने जाते हैं सादाब काफी अच्छा शौट खेला है उन्होंने छे रन के लिए बहुत ही अच्छा किर्किट देखने को मिला आज मैं हुँ आपके साथ कॉमेंटेडर मौसिन पुरेशी इन्हें नहीं लगना सी है कि दोई प्लेर बहुत बढ़िया से बैक टू बैक तीन चक्के मानने वाले पहले बल्ले बाज बने हमारे शादा तोमर और टीम का स्कोर काफी अच्छी इस्तिति में पहुचाया पहला दो चक्के मारे इन्होंने ऑफ साइड में और एक चक्का मारा लास्ट वाला जो स्टेट की तरफ मार स्कोर पहुचा टीम का 166 रन चोधावर के पास जार का इनाम सेडाव के आता है साधाव जो के आज अपना कप्तान को दुबारा से फोर्म गाए है हमारे कैप्टन साव अपने टीम के प्लेयर को समझाते हुए एक बार फिर सामने करेंगे मनीज पांचाल स्लो बोल फेंकी काफी जल्दी जज़ करा उन्होंने बोल को और यह मिस्पीड दुवारा देखते हुए वन बाउंच चोका काफी अच्छा मोमेंट टीम का स्कोर अ महेंगा होवर साबित होते हुए आज यह और सामना करने के लिए फिर एक बार देखा स्लो बोल का सामना और यह फिर इस्टेट दुवारा सिक्स मारा मनीज पांचाल ने जो हमारे रेगुलर के पहली बार पहले दो मेंचों में लगातार वो सेंचुरी मानने वाले ऐसे बल केट कलब का ना मूचा करते हुए शादाब और मनीज पांचाल बोलर का काफी लंबा होगा आज देखने को मिला काफी रन उन्होंने खर्चे एक अपनी लास्ट बोल को लेते हुए और बल्ले से टेस्ट करा अपने करीब 50 के पहुचते हुए मनीज पांचाल चोका मारा इ प्लेयर की दिसमें और सारे जितने भी प्लेयर बेटे हुए चाय की स्की ले रहे हैं का चोधराट किटकिट कलब के जो कप्तान है उनका बहुत-बहुत धन्यवाद टीम को देखते हुए उन्होंने सबको सर्दी के मोसम में चाय पिलाई बहुत-धन्यवाद थन्यवाद अब करेंगे लाश्ट बारन का सामने करते हुए और यह चोकी की तरफ को जाते हैं और यह फॉर राण ग्राउंट इट सोड़ाज का भी बहुत अच्छे दिखाए हैं मनीश कांचाल ने मौच कर दिए कप्तान एक बार सबकी फरमाईस पूचते वे लेंच में खाने का इर अब बहुत लंबा आवर देखने को मिल रहा है जो करेंगे वाइड भाइड भी फैकिये और बोल जाती है बॉंटरी की तरफ को चार रन टीम को मिलेंगे पांच रन एमपार का इसारा बाइक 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 के पांच रन मिलेंगे टीम का का अच्छा स्कोर बोचता हुए और कि पांच रवल निर्व लेख बाइक केव फिर मनीश पांच चाल और हलका साथ कुछ किया बॉलर से मिस्पील्ड ऊपने पे लगा लेकिन को जाली बोल सामना करेंगे सदाब और एक और उठाके चेह मारा लगातार चार चक्के इन्हों के लगातार चार चक्के सदाब के और कप्तान दुआरा इनको इनाम देंगे मैच के बाद लगातार चार चक्के मार दिये हैं आज इन्होंने बहुत ही उम्दा पारी इनकी सदाब बहुत बढ़ी आसिंगन निकाला पहुत ही उम्दा बल्ले बाजी साधाब दुवारा तो पहुत बढ़िया बाई पांचाल बहुत बढ़िया बाई पांचाल साधा वागली बोल का सामना करेंगे सचित और यह उठा के मारा और चोड़ते हुए एक और एक और मिस्विल्ड के चलते हुए तीसरा रन प्राप किया बहुत बढ़िया वे टीम का स्कॉर दोसो रन और क्या बढ़िया शोट एक और और यह मनी पांचाल की 50 इस्टेडियो में दर्सकों का सम्मान करते हुए चार रन वन बाउंस सदा बहुत बढ़िया उंदा पारी खेलते हुए अपनी लगादार बल्ले बाजी की बहुत बढ़िया बाटी जी अपना दूसरा स्पैल लेकर आते हुए और पहली बोल्ड डालेंगे सामना करेंगे मनी पांचाल चोदराट किर्किट किलब अभी पिछले दो औरों से लगातार चैचार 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 करते हुए और एक चार और बोंडरी की तरफ बोल को भगाया आप देख सकते हैं फिल्टर बोल के पीछे जाते हुए बहुत ही बढ़िया चार रन पहली बोल चार रन प्राप्त किये मनी स्पांचाल लें बाटी अपनी दूसरी बोल एक और शोट और चार रन बहुत अच्छे बहुत लगातार दूसरा चोका दो बोल दो चोके प्राप्त किये मनी स्पांचाल ने बाटी जी अगर चार रन एक और चोका मनी स्पांचाल दौरा आप देख सकते हैं लगातार पढ़िया उंदा बैटिंग करते हुए और फिल्डर और दर्शक पूरा मज़ा लेते हुए मैंच का मनी स्पांचाल लगातार अपने बैट से रन निकालते हुए एक और अच्छी फिल्डिंग बहुत बढ़िया पल्लेबा जी सादाब कैच आउट वापसी आते हुए बैटिंग पर जाते हुए मनीश पाल वापस आते हुए शादाब आपस में बल गलव्स बैटिंग चेंज करते हुए बहुत ही उम्दा बैटिंग इस बल्लेबाद द्वारा आपने देखे हो लगातार चार छक्ये मारते हुए बहुत बहुत ही बादिया बैटिंग का परदश्ण करते हुए लगातार बहुत हाली के लिए बहुत बड़िया बैटिंग लयातार आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें बहुती बढ़िया बैटिंग अपनी अगली बोल डालते हुए सामने करेंगे मनीश पांचाल बहुती लाजवाब बैटिंग कर रहे हैं अभी आप देख रही है और एमपायर द्वारा वाइड का इसारा अपनी अगली बोल डालते हुए सामने करेंगे मनीश पांचाल बहुती बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और यह देखो उठा के मारा है और फिल्डर दुआरा अच्छी फिल्डिंग का परदर्शन एक रन के साथ स्ट्राइक चेंज करते हुए सामने आया मनीश पाल मनीश प अधिस्पाल सामने करेंगे पहली बोल मनीश पाल के लिए पहली बोल पर हिए अपना सिंगल निकालते हुए बहुत ही आच्छी रुनिंग बेट्विन दा विकेट दो रन आतीश की बोल पर मनिस पांचाल एक बार फिर अगलीजी बोल का सामना करते हुए अतिश क्या वाइड और साथ में फिर वाइड बोल पर सिंगल दो रन स्ट्राइक चेंज करते हुए बराबर बहुत ही शॉट करारा शॉट क्या करते हैं इस आगरी बोल पर पैड़ पर खाई इनों ने बोल और एक रन के साथ दुबारा से श्ट्राइक चेंज लगभगो और की समापती बाटी जे अपना अगला और लेकर आते हुए मनीज पांचाल सामना करेंगे बहुत ही उम्दा फिल्डिंग और यह देखा बोल गगंचुम्बी बोल और यह ग्राउंड के बाहर यह गगंचुम्बी छक्का बहुत ही बढ़िया यह बोल कैमरे में भी कहतना हो सकी इतने उच्छी बोल बाटेजी अपनी तीसरी बोल डालते हुए शामना करेंगे मनीज पाल एक बोल और निकाल दिया बौंडरी के लिए बढ़िया शोटता मनने बहुत बढ़िया बाटेजी अगली बोल डालते हुए पैड़ पे लगके बोल विकेट में लगती हुई मनीज पाल आउट बाटेजी के खाते में पहली विकेट मोसीन और पांचाल वापसी आते हुए मनीज पांचाल देखते हैं मोसीन क्या करेंगे बाकी की बचिवी गैंदों पर मनीज पांचाल की बहुत ही शांदार लाजवाब बैटिंग जिसके लिए हम इनको थैंक्स बोलेंगे बहुत ही बड़िया बैटिंग आपकी लाजवाब बैटिंग और टीम के कप्थान बढ़ाई देते हुए इनकी पीट करता पाते हुए लाजवाब परदशन करते हुए अपनी टीम के लिए चोद्र हाट क्रिकेट किलाब मोसिन ने पहली बॉल डॉट करते हुए बाटे जी का ओवर खतम तीस अपना अगला ओवर लेते हुए मनीश पांचाल मनीश पाल सामना करेंगे अब दिखा देगा अब दो दो तो और तिक चो आलिस बढ़ती हो गए मोसिन सामना करेंगे आतिश का अब लिए बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग अब अब वाइड वाई बाई बाई के साथ अब बाई के दोरन बोल्ड कबाड़ा करते हुए मैच का मोसीन अगले बैट्समैन आसू सामना कर रहे है अतीश भाई का अतीश जी के अगली बोल यार बाढ़िया शौट चार्ट असा दिया लेकिन फिल्डर द्वार अच्छे फिल्डिंग एक रन के साथ इस्ट्राइक चेंज अब बाई बाई जी अपना अगला और लेकर आते हुए शामना करेंगे आसू देखते हैं क्या करते हैं पहली बोल पर एक रन निकाला अपनी टीम के लिए एक रन के साथ स्ट्राइक चेंज अब अधिया है अधिया है अधिया इस चर्वार सब्सक्राइब लोगे चालों के चाहर अधिया पता जैने दूसरी बात गया मेरी वास दो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया उम्दाज चार रन के लिए चार रन 22 ओवर के बाद 258 रन और बहुत अच्छी बैटिंग लाश्ट वोल पर चोकर मार कर दूसरी टीम को 259 स्कोर चेज करना है बहुत ही अच्छी बैटिंग लाजवाब बैटिंग दोनों खिलाडियो दुआरा अब अगली इनिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि हम फिल्डिंग करेंगे